एक्स्प्लोर इंडिया विद्विकास में आपका स्वागत है। प्रजट संबद्धित कोई दिक्कत नहीं है तो आप फ्लाइट से गोवा जाईए। यदि आप एक से दो महीने पहले गोवा जाने की एकोनोमी फ्लाइट बुक कर लेते हैं तो फ्लाइट का किराया प्रतिवेक्ति दो हजार से तीन हजार रुपे के बीच ही पड़ेगा तता आप अपने ग्रह नगर से फ्लाइट से केवल एक से दो घंटे में गोवा पहुंच जाएंगे। यदि आप ट्रेन से गोवा आते हैं तो ट्रेन का किराया तो बहुत कम लगेगा परंतु गोवा तक पहुंचने में समय एक से दो दिन लग जाएंगे। बस से भी गोवा पहुँचने में काफी समय लगेगा इसलिए हमारा आपको सुजाव है कि आप फ्लाइट से ही गोवा जाईए गोवा पहुँचने के बाद आप एरपोर्ट, रेलवे स्टेशन अथवा बस से अपनी आनलाइन बुक होटल तक टेक्सी से जाएं गोवा में आप होटल एसी बुक कीजिएगा जो बीच के पास हो, अपनी होटल में चेक इन करने के उपरांद आप अपनी होटल में चाए नाश्ता करें, तता उसके बाद अपनी होटल के पास जो भी बीच हो, वहां घुमने निकल जाएं, आप समुदर के पानी में खुब इंजोई करें, डिनर भी आप बीच पर जो सेकड़ो रेस्टोरेंट्स होते हैं, वहां ही करें, डिनर करने के उपरांद आप अपनी होटल में आकर रेस्ट करें, इस प्रकार खुब शुरुत गोवा में आपका पहला दिन समाप्त होता है, अगले दिन आप अपनी होटल म का breakfast करें तथा गोवा घूमने के लिए आप होटल से बाहर निकल जाएं होटल के बाहर ही आपको किराय पर स्कुटर बाइक तथा कार देने वाले ट्रेवल एजन्ट मिल जाएंगे आप वहाँ से अपनी मन पसंद गाड़ी किराय पर ले सकते हैं स्कुटर का एक दिन का किराया केवल 250 रुपे होता है बाइक का किराया साड़े 300 रुपे तथा कार का किराया 800 से 1000 रुपे के लगबग होता है ये वाहन किराय पर लेने के लिए आपको अपने आधार कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस की फोटो कापी ट्रेवल एजन्ट को देनी होती है एक बात और ध्यान रखें कि आप जो भी गाड़ी किराय पर लेते हैं उसका फोटो अपने मोबाइल में खीच ले तथा उस वाहन का आर्टियो रजिस्ट्रेशन नंबर में नोट कर ले इसका कारण यह है कि गोवा में आप जहां भी अपना वाहन पार्क करेंगे वहां आपके वाहन जैसे ही सिकड़ो वाहन पार्क होंगे यदि आप अपनी गाड़ी का नंबर याद रख लेंगे तो आपको अपनी गाड़ी खोजने में ज़्यादा समय वेस्ट नहीं करना पड़ेगा वाहन किराय पर लेने के बाद आप सबसे पहले अपने वाहन में पेट्रोल डलवाएं क्योंकि जब आप गाड़ी किराय पर लेते हैं तो गाड़ी किराय पर देने वाले गाड़ी में लगबग आधा लीटर पेट्रोल ही देते हैं गोवा में पेट्रोल पंप बहुत दूर होते हैं इसलिए गोवा में हर आदे किलोमेटर पर सड़क के किनारे बॉटल्स में पेट्रोल बिखता हुआ मिल जाएगा आप पेट्रोल पंप की जगह इनसे ही पेट्रोल ले ले हाला कि यह पेट्रोल आपको 5-10 रुपे ज़्यादा मेंगा पड़ेगा परन्तु आप 10-12 किलोमेटर दूर इस्थित पेट्रोल पंप पर जाने से बच जाएंगे गाड़ी किराये पर लेने के बाद आप गोवा का सबसे प्रसिद कलिंगट अथवा बागा बीच देखने जाएं इस बीच पर आप डॉल्फिन राइड, पेरा सेलिंग, बनाना बोट राइड, वाटर स्कूटर आदी वाटर एक्टिविटीज को अपने परिवार के साथ इंजोई कीजिए यह सारी वाटर एक्टिविटीज आप यदि एक साथ बुक करते हैं, तो आप बहुत कम पेसे में यह सारी एक्टिविटीज इंजोई कर पाएंगे इन सारी वाटर एक्टिविटीज में आपको 3-4 घंटे का समय लगेगा यह activity करने के बाद आप बीच पर ही किसी restaurant में lunch कर ले इसके बाद आप अगोडा फोर्ट, चापुरा फोर्ट तथा स्विंक्वेरियम फोर्ट देखने जाएं इन फोर्ट को देखने में आपको 3-4 गंटे का समय लगेगा गोडा के फोर्ट देखने के बाद आप अपनी होटल में या किसी अन्य restaurant में डिनर करें तथा अपनी होटल में आकर rest करें तीसरे दिन आप सुभा का breakfast अपनी होटल में जल्दी से कर लें तता सीधे कलिंगट बीच पर स्थित कलिंगट रेसिडेंसी होटल पर 8 बज़े तक पहुँच जाएं इसी होटल के reception से आप साउध गोवा बस ट्रिप बुक कर लें इस ट्रिप का किराया AC बस से केवल 3.500 रुपे है बस आपको इसी होटल से साड़े आठ बज़े पिक करेगी तता आपको साउध गोवा के महत्पून टूरिस स्पॉर्ट दिखा कर रात को साड़े आठ बज़े इसी होटल पर छोड़ देगी आप यह ट्रिप ऑनलाइन भी बुक कर सकते हैं गोवा टूरिजम डिपार्टमेंट की यह बस आपको ओल्ड गोवा के चर्च तता रिजनेबल होता है गोवा टूरिजम की यह बस आपको घूमने के लिए भी काफी समय देती है जिससे आप आराम से इन टूरिस प्लेसेस को अच्छे से एक्स्प्लोर कर पाएंगे यह बस आपको कलिंगर्ड रेसिडेंसी में रात को साड़े आर बजे छोड़ देगी जहां से आप अपने स्कूटर से या टेक्सी से अपनी होटल आराम से पांस से दस मिनट में पहुंच जाएंगे इसके बाद आप डिनर करके अपनी होटल में रेस्ट करें इस प्रकार गोवा में आपका तीसरा दिन समाप्त होता है चोथे दिन आप सुभा का ब्रेक्फास्ट करें तता दूद सागर वाटरफाल देखने के लिए अपनी स्कूटर से या अपनी कार से निकल जाएं यह वही जर्ना है जिसे चेन्ने एक्स्प्रेज मूवी में दिखाया गया था यह वाटरफाल सडक मार्ग से पनजी से साट किलमेटर दूर इस्तिते दूद सागर वाटरफाल से लगबग 15 किलमेटर पहले ही आपको अपनी गाड़ी पार्क करनी होती है तता आगे की यात्रा महाँ पर वन विभाग द्वारा स्वीकरत एवं अधिकरत जीप से ही करनी होगी इस जीप का किराया 400 रुपे प्रतिवेक्ति होता है तता फौरेस्ट एंट्रिफीस तता लाइफ जेकेट फीस 50-50 रुपे अलग से देनी होती है इस प्रकार 500 रुपे प्रतिवेक्ति खर्च इस वाटरफाल को देखने में आता है इस वाटरफाल को देखने के लिए आपको जीप जिस जगह छोड़ देगी वहाँ से आपको पेदल भी बहुत चलना पड़ेगा यदि आपके साथ चोटे बच्चे तथा बुजर्ग लोग हैं तो आप इस वाटरफाल को देखने मत जाईएगा क्योंकि इस वाटरफाल तक पहुँचने का रास्ता फिसलन भरा तथा उबर खाबड़े जिस जीप से आप दूद सागर वाटरफाल देखने जाते हैं उसका ड्राइवर आपको केवल डेड़ घंटे का ही समय इस जरने को देखने के लिए देता है तथा केवल डेड़ घंटे में ही आपको वापस अपनी जीप तक लोटकर आना पड़ता है तथा वह जीप वापस आपको आपकी गाड़ी जहां पारक है महां छोड़ देती है इसलिए आप इस जरने को ठीक तरह से एक्स्प्लोर नहीं कर पाते हैं इस वाटरफाल के पास खाने पीने की भी कोई अच्छी रेस्टोरेंट नहीं है इसलिए आप अपने साथ कुछ खाने पीने का सामन जरूर ले जाईएगा यहाँ वाटरफाल पूरे साल बर भैता रहता है परंतु वर्षा रितु में इस जरने तक जाना बहुत खतरनाक माना जाता है यदि आप वर्षा रितु में गोवा जा रहे हैं तो भूल कर भी इस जरने को देखने मत जाईएगा गोरतलबे की पहले ट्रेन द्वारा भी इस जरने को देखा जा सकता था परंतु कॉंकन रेलवे ने जरने वाले स्थान पर ट्रेन को रोकने की मनाई कर दिये तो आप इस waterfall को अब train द्वारा नहीं देख सकते हैं हमारी आपको सला है कि यदि आपके पास पूरा एक दिन हो तथा आप पूरी तरफ फिट हो तो ही इस ज़रने को देखने जाईएगा इस waterfall को देखने के बाद आप वापस अपनी hotel में आकर dinner करें तथा rest करें पांचवी दिन आप अपनी hotel में सुबह का नाश्ता करें तथा कलिंगट बीच अथ्वा बागा बीच पर आ जाएं यहां से आप dolphin boat ride trip का प्रतिवक्ति किराया 300 रुपे होता है आप bargain करके किराया कम भी करा सकते हैं dolphin boat ride सामने तथा सुबह के समय ही चलती है dolphin boat ride trip में आपको समुदर में काफी दूर तक ले जाकर dolphin दिखाई जाती है dolphin boat ride trip में आप सेकडो dolphin को बहुत पास से अठखेलिया करते हुए देख सकते हैं इस dolphin boat ride trip में आपको लगबग 2 घंटे का समय लगेगा dolphin boat ride करने के बाद आप बीच पर फोटो क्लिक करा सकते हैं बीच पर बहुत सारे professional photographers होते हैं जो कि आपके बहुत सुन्दर फोटो क्लिक करेंगे इसके बाद आप महीं किसी अच्छे से रेस्टोरेंट पर लंच करें तथा उसके बाद आप अपने परिवार के साथ बीच शेक्स पर आराम करें गोर्तलवी की बीच शेक्स एक प्रकार की आराम करने की कुरसियां होती हैं जो की बीच की रेद पर लगी होती हैं तथा इनके उपर बड़े बड़े रंगीन चाते लगे होते हैं इन बीच शेक्स कुर्सियों का किराया 100 रुपे प्रती घंटे होता है इसके बाद आप अपनी गाड़ी से सांता मोनीका जेटी नामक इस्थान पर जाएं यहाँ पनजी के पास है इस जगे से गोवा की मांडवी नदी में जो क्रूज चलते हैं उन में बिठा जा सकता है आप इवनिंग क्रूज अत्वा संसेट क्रूज बुक करें इसका किराया 200 रुपे प्रती विक्ति होता है यह क्रूज आपको लगबग एक घंटे तक नदी में घुमाते हैं इस दोरान क्रूज पर गोवा के कल्चरल प्रोग्राम भी होते हैं यदि आपका मन गोवा के केसिनो को देखने का हो तो आप इसी जगह से गोवा के केसिनो में भी जा सकते हैं कसिनो की एंट्री फीज 3,000 रुपे से 6,000 रुपे की बीच होती है इसमें रात का डिनर भी शामिल होता है तथा केसिनो में खेलने के लिए कुछ चिप्स भी फ्री में मिलती हैं परंतु आप यह ध्यान रखें कि केसिनो में आप 18 वर्ष से कम उम्र के अपने बच्चों को नहीं ले जा सकते हैं क्रूज तथा केसिनो में इंजोई करने के बाद आप अपनी होटल में आकर रेस्ट करें इस प्रकार आपका कोवा में 5 वा दिन समापत होता है छटे दिन आप सुभा अपनी होटल में ब्रेकफास्ट करें तथा अपनी किराई से ली गई काड़ी वापस कर दें इसके बाद आप होटल से चेक आउट करें तथा टेकसी के द्वारा एरपोर्ट, रेल्वे स्टेशन अथो बस सिस्टन पहुं जाए इसके बाद आप अपने ग्रह नगर की ओर प्रस्थान करें इस प्रकार आपकी खुबसरत गोवा ट्रिप खुबसरत यादों के साथ समाप्त होती है अब हम इस छे दिन की गोवा ट्रिप के अधिकतम खर्च की बात करते हैं चार लोगों का आने जाने का फ्लाइट का कुल किराया 16,000 रुपे, चार लोगों का छे दिन का टेक्सी या स्कुटर का कुल किराया 6,000 रुपे, चार लोगों का छे दिन का भोजन का खर्च 10,000 रुपे, चार लोगों का छे दिन का एक्टिविटी का कुल खर्च 8,000 रुपे चार लोगों का गोवा में 6 दिन का अधिक्तम कुल खर्च 46,000 रुपे इसे हम 4 से डिवाइट करते हैं तो प्रतिवेक्ति अधिक्तम कुल खर्च 11,500 रुपे आएगा इस प्रकार आप केवल 11,500 रुपे में शांदार तरीके से फ्राइट को शामिल करते हुए गोवा घुम सकते हैं यदि आप फ्राइट की जगे ट्रेन या बस से गोवा आते हैं तो यात्रा खर्च 16,000 रुपे से घटकर केवल 6,000 रुपे ही आएगा तथा चार लोगों की इस गोवा यात्रा का कुल खर्च 36,000 रुपे ही आएगा इस प्रकार प्रतिवेक्ति खर्च भी 11,500 रुपे से घटकर केवल 9,000 रुपे ही आएगा तो अब इंतजार मत कीजिए जल्दी ही गोवा घुमने का प्लान बनाईए यदि आपको हमारी जानकरी सही तथा उप्योगी लगी हो तो प्लीज हमारे चेनल एक्स्प्लोर इंडिया विद विकास को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा थैंक्यू